सक히, आज हम जानते हैं, गर्बावस्ता के दौरन पैर का दर्द गर्बावस्ता के दौरन आपके अंदर पल रहे बच्चों को विक्षित होने में और उसे जगह देने के लिए आपके शरीर जबरदस्त बदला होते हैं इसकार दिया होता है कि आपको morning sickness से लेकर पैरों पर भी सुजन के साथ-साथ गंबिर दर्द और कई सारे लक्षन दिखाई देते हैं, जो आपको रोज मर्जा के जीवन में भी तकलिप दे सकते हैं, गर्भावस्ता के दवरान पैरों पर लगातर दर्द आपको खड़े होने छेलने यहां तक कि उन पर बहुत देर तक जोर डालना मुश्किल बना सकता है, गर्भावस्ता के दवरान पैरों के दर्द को रोकने के लिए आप ज्यादा कुछ नहीं कर सकती है, लेकिन आप इस दर्द को कम करने के लिए कुछ तरीकों का उप्योग कर सकती है और राहत पा सकती है, गर्भावस्ता के दवरान पैरों के दर्द से निपटने के लिए उसके कारण समझना जरूरी है, शरिर में होने वाले परिवर्तों के साथ साथ लगबक सभी महिलाए, गर्भावती महिलाए अपने पैरों में दर्द का अन्वाव करती है, लेकिन इस मामले में कई कारण भी नहों सकते हैं जैसे कि प्राकृतिक रूप से वजन बढ़ने से आपके पैर और आपके पंजे की आर्च के आसपास लिंगा मेट पर दबाव पड़ सकता है जिसके आपके पैर पर पैरदर कर सकते हैं बढ़ते वच्चे का वजन के परिणाम सरुप आपके शेरिर में गुरुत्वा करशन का केंदर इसके लिए आपको खड़े होने और उस दोरान आपके स्थिति और पोश्चर को बदलना पड़ता है जिससे आपको पैर पर अनुचित जोर पड़ता है अतरिक्त वजन के कारण भी आपकी चाल बदल सकती है ऐसे आपके पैरों की मास्पेश्य में खीचा हो सकता है गरबावस्ता की दवरान खून की मातरा की बढ़ने से भी पैरों में आइटन हो सकती है गलत आकार या टाइट चूते चुपल आपके पैरों पर भी जोर डाल कर दर्थ पैदा कर सकते है गरबावस्ता की दवरान एडिमा जैसी समस्या से आप पीडित हो सकते है जिसमें उनके पैरों पर सूजाती है और बहुत सारा दर्थ भी होता है ऐसा अकसर दूसरी तीमाई में होता है जैसे जैसे बच्चा बढ़ता है गरबाशे फैलता है और पेल्विक शेत्र में बलड वेलेक्स वेसल्स पर बहुत जोर आता है यहां बलड सर्कुलेशन में बादा डालता है और पेलों में खुन जमा होने के कारण भी बनता है जिससे पेलों पर सुझा सकती है कई बार ज़्यादा वाटर रिटेशन से भी पेलों पर सुझा जाती है और प्रोनेशनन को फ्लेट फूट के रूप में भी जाना जाता है यहां पेरो पर अत्टेंडिक दबाव के कारण होता है ओवर प्रोशने शल के साथ आपकी पीट के साथ-साथ पिड़ियों की और माच स्वेशूँ पर अत्रिक्त दबाव पड़ सकता है गर्बा अस्ता के दवरन पेरों के दर से रहात पाने के लिए आप अपने डॉक्टर से पूछ कर अर्थोटिक्स का उप्योग कर सकती है आपके पेरे के आर्च को सपोर्ट देने में इसे चप्टा होने से रोकने के लिए आपके जूते में अर्थोटिक्स डाले जा सकते हैं हमेशा धान रखे कि आप सही और आरंधा एक जूते पहने यहां आपको सपोर्ट दे सकते हैं हमेशा पेरों को उपर उठा कर बैटे यहां बलड़फों को सुवीदा जनक बनाने के लिए एडिमा को रोकने में मदद हो सकती है बलड़फों में सुदार के लिए गोल गुमाएं इस तरह सरल एक्सरजाज से आप अपने पेरों की एटन से छुटकर आपा सकती है और आपका दर्द भी कम हो सकता है खुद को हाइडरेट रखे, डिरसारा पाने पीए क्योंकि डिहाइडरेशन से सूजनर और उरुद्धी हो सकती है और वॉटर रिटेशन बढ़ सकता है बैलेंस टाइट ले और अतिरिकता नमक से बचे क्योंकि यह water retention बढ़ा सकता है अपने पैरों पर olive oil या किसी तेल से मालिश करे जो यह दर्द को दूर करने में और foot मशाच के लिए आपको आरामदारे महसुस करा सकता है ज़्यादा से ज़्यादा गुन-गुना तेल से मालिश भी कर सकती है cotton के मुझे पहनने से blood circulation को आसान बना सकते है पैरों में blood circulation को सुविधा जनक बनाने के लिए compression stockings भी पहने एडिमा आपके पैरों से रखत पंप करने के आपके शरीर की शमता को कम कर देता है ये stockings पैरे के नशक के आसवास की मास पेशियों को संकुलिशन करके सरल बनाने में मदद करते है जिससे रखत उपर क्या और आ जाता है यदि आप तेज़ दर्स से जूज रही है तो उससे राहत पाने के लिए बर्ब की थैली का प्रयोंक करें गर्बावस्ता के दोरान आपकी वजन के कारण आपके पैर पर बहुत तगलिप से गुजरना पड़ता है गर्बावस्ता की शुरुवात में पैरों में दर्द बहुत आम नहीं है ज्यादा परेशन संभावना को कम करने के लिए साउधानी बरतने की सलाह दी जाती है नेमित एक्सरजाइज और उची तहार पैर दर्द को दूर रखने में मदद कर सकता है गर्बावस्ता के दोरान आप एंकल फ्लेक्स एक्सरजाइज कर सकती है एंकल रोटेशन एक्साइज कर सकती है गर्बावस्ता के दोरान पैर के दर्द से निपटने के लिए राइस, रेस्ट आइस, कमप्रेक्स और एलिवेट को भी ट्रिक की उसको ध्यान में रखकर आप उसकी बहुत मददगार हो सकती है जब भी आपको ऐसा लगे कि आपको रोज मर्या के कामों में करने में दर्द हो रहा है तो आप तुरंट अपने डॉक्टर से सलाव कीजिए घर पर ही पैर दर्द से रहात पाने के लिए आप घरोले तरिके कभी अवलंबन कर सकती है तो सखी आज हमने जाना गर्बावस्ता के दर्ण पैर का दर्द हमारी देई हुई इन्फॉर्मेशन आपकी गर्बावस्ता की अवस्ता और परिस्तिती को जानजने में मदद करेंगी सखी अगर आपके कोई भी सवाल हो तो आप हमें जरूर पूछे हम उसका जाब देने की कोशिश करेंगे हमारी वेवसेट www.garbosavskar.in से भी आप जादा से जादा आए जानकारी प्राप्त कर सकती है मिलते हैं नई वीडियो के साथ धन्यवाद मिलते हैं हंप सकती है मुझ थैसे भी आपके के जादा ले भी स्यव affiliated मुझ भी आपके में छिल्वेश भी आपके मेर आपकारी वे ट्सेया का सकत्ती है झाल झाल